इस वर्ष नवरात्र महस्तों में सिंध माता मंडल की ओर से जो हुए तैयरी की जारी है तो यह तैयरी किस प्रकार की और किस तरग की प्रतिकुर्थी यहाँ पर निर्मान की जारी है प्रकाश तोत्वानी जी आप बोते हैं प्रतिवर्ष अनुसार हमारे मंडल की ओर से जो जो भारत वर्ष में प्रतिष्ट धाम बने हुए और वो 1500-1500-2000 किलोमेडर दूरी पर बने हुए उन धामों की प्रतिकुर्थी छोटे से स्वरूप ने यहाँ पर बना कर नाकुर नगरी के माता भक्तों को दर्शन कराया जा सल 15 तारिक को माननी है पूर्व महापोर अनिल जी सोले के हस्ते शाम को 6 बजे इसका इनॉग्रेशन हो जाएगा उद्गाटन के बाद में अखणी जोद जलेंगी अखणी जोलत के बाद में कल से ही माता भक्तों के लिए यह शुरू कर दिया जाएंगा दर्शन ने दू सिंद्व माता मंदल की ओर से हर वर्ष इस तरका आयोजन किया जाता है तो आप यह बते इस वर्ष किस तरका अकरशन होंगा उस बर रखते तेगे इस वर्ष पूरे पहाड़ों से गुजरते हुए भक्तों को बरफिली यात्रा बारिश की यात्रा ऐसी यात्राएं करते कर माता शप्तशरंगी के दर्शन होंगे शप्तशरंगी के दर्शन के उपरान भावय और दीवय एक अखन जोत जो भक्त गणे आपर जलाते हैं करीब सव सवा सव अखन जोत के दर्शन होंगे अखन जोत के दर्शन के बाद जगत जन्नी खामला वाली माता जी के दर्शन हो दर्शनार है तू ओराल बना रहे हैं और फिर कुछ खान पान के इस्टाल रहेंगे लोग थकार के आते तो फिर खान पान के इस्टाल उनके लिए बनाया जा रहे हैं अर मंडल की ओर से चपल रखने की निश्युल का व्योस्ता हमारी ओर से की जा रही है और वो व्योस्तित रहती है एक खैला रहता है वो थेले में पूरे परिवार की चपल डालते है खार्यकरता उन चपलों पर नंबर देखे टोकन दे देते है भकतगन जब दर्शन करके आत तोकन देंगे अपना थेला उठाएंगा अपनी चपले पैरेंगे निश्विल के पीने के पानी की व्यूस्ता की जा है नीशिल को सोचल लैं है यहां पर जो जो पॉसिबlles ह्भकतों के लिए हम नीशिल को व्यूस्ताइं कर रहे है अस्त्मी के दिन रविश्वारrakो 22- retail उढ़ा portion वह प्रोषथ होंगा सुभ हवन यग्या होंगा और अस्टमी से लेकर दसमी तक के यहने तीन दिन लगातार महा प्रसाद रहेंगा सिंद माता मंडल की ओसे जो भवे दिवे जो आपके कारेकरम हरवर्ष करते हैं आप यह बताए कि हरवर्ष भक्तुन का ताता बढ़ते जा रहा है तो आप यह बता है सुरक्षा की दृष्टी से किस तर के विवस्ता की गई है बहुत अच्छा सावाल की है सुरक्षा की दृष्टी से हमने एक दस सीसी टीवी केमेरे लगाये है साथ कारेकरता स्योयम सेवक रहेंगे हमारे मंडल के और उपर से दस होमगाट लगाये गए है ऐसे सारी चीजों का ध्यान रखा जा रहा है महिलाओं के तरफ माता बहनों के तरफ माता बहनों से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि किसी भी धाम पर आप दर्शन करने जा रहे तो गहने पहन के ना जाए यह मेरी नम्रविनंती है हमारी ओर से मंडल के ओर से हम तो पूरी विवस्टा करें कि ऐसी किसी भी प्रकार के आज तरफ घटना हुई नहीं है और भविशमें भी नहीं होगी पर माता बहनों से निवे देना है उचे गहने पेनके दर्शन के लिए कहीं भी ना जाए महिला मंडल और स्वयम से भी संग की और से किस तरह का आप लोग को सपोग भूत रहता है उस वर में कॉंपिटिशन रांगोली की रखी है और इस बार वो इस पर्धाय जो बड़ी-बड़ी रखते थे वो नहीं रखी गई है क्योंकि कोरोना काल के बाद दीरे-दीरे हमको भी सवरने का समय मिल रहे है